दिमाग में आता है एक फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा गरीब देश, इकोनॉमी बिल्कुल उसकी क्रम्बल कर रही है और IMF बड़ी कड़ी शर्तों में आकर उस कंट्री को बचाने की कोशिश कर रहा है। मगर IMF सिर्फ ये सब नहीं करता, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड दुनिया भर में कौन सी कंट्री कितना ग्रो कर रही है, उसकी इकोनॉमी कहां पर पहुंचेगी, इसकी भी प्रिडिक्शन करता है, कैलकुलेशन करता है। तो हाल ही में IMF ने सोचा कि यह भी नॉस्ट्राडामस की तरह कुछ प्रिडिक्शन करे 2023 साल के लिए, और फिर IMF ने यहां पर यह ट्वीट कर दी। इस ट्वीट में IMF ने यह दिखाया कि इनके हिसाब से फाइनेंशियल ईयर 2023 में दुनिया की ग्रोथ रेट क्या होगी, कौन सा देश कितना ग्रो करेगा। अब यहां पर मैं एक बात क्लियर कर दूं, इस वक्त चल रहा है फाइनेंशियल ईयर 2022, तो 2022 के लिए IMF की प्रेडिक्शन ये है कि भारत की GDP groth rate आने वाली है 6.8। अब क्या है कि जब ये साल खत्म होगा उसके बाद जनवरी से लेकर मार्च तक का टाइम बीत जाएगा, ये फाइनेंशियल ईयर खत्म हो जाएगा, फिर अगले फाइनेंशियल ईयर में IMF ने दुनिया की इकोनॉमी के लिए बहुत ही नेगेटिव प्रेडिक्शन करी है। IMF ने यह कहा है कि भारत 2023 में 6.1% ग्रो करेगा और भारत अकेली इकोनॉमी है IMF की पूरी लिस्ट में जो 5% के ऊपर ग्रो करने वाली है। आप देखकर चौंक जाएंगे, यूरोप का economic power house Germany, Germany की इकोनॉमी सिकुड़ने वाली है। आपको पता होगा जर्मनी आज के समय दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि पांचवें के बाद चौथा पायदान हमको मिल जाए नॉमिनल जीडीपी के मामले में। तो जर्मनी की जो जीडीपी गिर रही है इससे ऑफकोर्स भारत को थोड़ा बहुत फायदा होगा, मगर ओवरऑल ग्लोबल इकोनॉमी के लिए बहुत ही खराब संकेत है कि जर्मनी, इटली ये सब नेगेटिव में चले जाएंगे। यूएसए सिर्फ 1% ग्रो करेगा, यूनाइटेड किंगडम भी बिल्कुल मिनिस्कुअल 0.3% के आसपास ग्रो करेगा। रशिया की हालत तो बहुत खराब है, इस साल रशिया ने जो गड्ढा किया है अपनी इकोनॉमी का ये है माइनस थ्री पॉइंट फोर परसेंट, और इसके बाद अगले साल भी रशिया की इकोनॉमी और सिकुड़ जाएगी माइनस टू पॉइंट थ्री परसेंट। तो इस पूरी लिस्ट में आप देखोगे शायद ही आपको कोई देश दिखेगा जिसकी ग्रोथ रेट देखकर कुछ आप कह लीजिए पॉजिटिव फीलिंग आती है कि नहीं ये कंट्री आगे ग्रो करता रहेगा। तो इस पूरी लिस्ट में आप अगर देखो तो सिर्फ भारत ही अकेला देश दिखता है जिसकी ग्रोथ रेट जेन्युइनली बनी रहेगी, जो लिटरली आप कह सकते हैं ग्लोबल इकोनॉमी को भी मोटिवेट करेगा। नहीं तो IMF ने प्रेडिक्शन ये करी है कि अब से लेकर 2026 तक, जी हाँ, नॉस्ट्राडामस जब IMF बनता है तब बहुत दूर की ये जो प्रेडिक्शन करते हैं, इनके हिसाब से अब से लेकर 2026 तक ग्लोबल इकोनॉमी में 4 ट्रिलियन डॉलर का लॉस होगा। इसका मतलब यह है कि जितनी इकोनॉमी जर्मनी की है ना, नॉमिनल जीडीपी में आप अगर देखो तो जर्मनी की इकोनॉमी का साइज 4 ट्रिलियन डॉलर के आसपास है। तो यही मान लो इकोनॉमी के मामले में एक जर्मनी के साइज का कंट्री ही देश से बाहर निकल जाएगा। और इसलिए IMF ने यह भी कहा है कि worst is yet to come, आने वाले कुछ महीने बहुत चैलेंजिंग होंगे, महंगाई बढ़ेगी, चुनौतियां आएंगी और भारत के सामने भी बड़ी चुनौतियां आने वाली है ना। भारत के सामने क्या चुनौतियां आएंगी आगे ना, वो भारत के सामने क्या चुनौतियां आएंगी। ऑफ कोर्स ये इमेज देखकर किसी भी भारतीय को अच्छा लगेगा कि एटलीस्ट चाहे बड़े-बड़े देश ग्रो नहीं कर पा रहे, इंडिया तो लगातार ग्रो करेगा। मगर इस सबका मतलब ये भी नहीं है कि ऑल is well, बहुत चुनौतियां आएंगी, डिस्कस करेंगे इस वीडियो में इन सब टॉपिक्स को। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में भारतीय नौसेना ने white shipping information exchange agreement sign किया है किस कंट्री के साथ? यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, न्यूजीलैंड, रशिया, जापान या फिर फ्रांस। कमेंट सेक्शन में सब लोग आंसर करिए, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now even though IMF ने यह कहा है कि भारत की इकोनॉमी लगातार आगे ग्रो करती रहेगी, बट एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम सारी दुनिया के सामने ये आने वाली है कि इन्फ्लेशन, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, जिससे कॉस्ट ऑफ लिविंग पर काफी प्रेशर आएगा। Does not matter where you live, जहां भी आप।